हेलो सभी बच्चों को नमस्कार, राम राम, भारत माता की जय, जय हिंद। और मेरे प्यारे बच्चों कैसे हो सब लोग? उम्मीद कर रहा हूँ सब बच्चे बढ़िया हो गए आज। चलो गाइस कमांडो, तो आपके सामने फिर एक बार से आपका विजय भाई एक बार फिर से हाजिर है कुछ नया लेके। नया मीन्स कुछ नए नए क्वेश्चंस लेके जो आपके 2015-16 में आए हुए हैं एयरफोर्स अग्निवीर एग्जामिनेशन में। ठीक है दोस्तों, तो आज एक नया कलेक्शन लेके आया हूँ जिसमें 35 से 36 क्वेश्चन होंगे, उनको आपको निपटाना है, उनको आपको लगाना है, उनको आपको सॉल्व करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि जो <clears throat> चीज़ें उनको समझेंगे, क्योंकि पेपर का लेवल करा रहा हूँ मैं, तो चीज़ों को पहले समझना है, उसके बाद निपटाना है। आओ दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो जैसा कि हमारा क्लियर है, यहाँ पे 2009 से 2021 तक के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सब के सब यहाँ कराए जा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखा भी है। ठीक है दोस्तों, ये रहे हमारे vijay dhakrey sir यानी मैं, जो आपको ये सब कराएंगे। पहला question, fill in the blanks with correct prepositions. तो आज जो मैंने शुरुआत की वो प्रेपोजिशन से की है बच्चों, बढ़िया प्रेपोजिशन है, एग्जामिनेशन में काफी बार आए हैं बेटा ये। तो करो भाई दोस्तों, मजा आएगा। मैं आपके तब तक कमेंट ले लूं। सभी भैयाओं को राम राम, राधे राधे, भारत माता की जय। हाँ जी बेटा, यादव जी, क्या नाम है तेरा? विकास, ठीक है बेटा। चलो दीप्ति, सब लोग जुड़ चुके हैं, शालिनी वगैरह सब जुड़ चुके हैं बच्चों, बहुत अच्छा लगा। अब मैं बेटा आपको पढ़ाता हूँ। देखो पहला क्वेश्चन है आई एम कॉन्फिडेंट। कॉन्फिडेंट के साथ में आपको प्रेपोजिशन लगाना होता है बच्चों, क्या कॉन्फिडेंट के साथ में आपको प्रेपोजिशन क्या लगाना होता है, यू हैव टू डिसाइड। मेरे प्यारे बच्चों डिसाइड करो। और ये बताओ मैं लग कैसा रहा हूँ यार आज, स्मार्ट लग रहा हूँ क्या? सुबह सुबह जिम जिम जा रहा हूँ आजकल, देखो बॉडी मेरी, भाई साहब अंडा सा निकल रहा है, देखो ये रहा है ना। <laughs> आओ दोस्तों, ये मजदूर का हाथ है कातिया, निपटाओ वरना मैं आपको निपटा दूंगा, समझे। देखो दोस्तों कॉन्फिडेंट के साथ में आप तेरी ऐसी की तैसी ना लाइक। चलो एक मिनट को, क्या हो गया इसको भाई, बुरा मान गया क्या यार तू, बुरा मत मान भाई। हाँ कलर ये वाला ठीक रहेगा। कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट के साथ में आप लोग ऑफ का प्रयोग किया करो, ये फिक्स प्रेप होता है दोस्तों। तो कॉन्फिडेंट के साथ में आप लोग ऑफ लगाओ, ऑफ इसमें सही उत्तर है। तो I am confident of winning, ठीक है, मैं जीत को लेकर आश्वस्त हूं, समझ आया। चलो अगला क्वेश्चन बच्चे ये रहा, ही हिंडर्ड मी डूइंग दिस। अब देखो कौन कौन क्या क्या उत्तर लगाता है, मैं आपके कमेंट्स को पढ़ रहा हूं, प्लीज जल्दी बताओ।
एसके, ओके एसके भाई, राधे राधे भैया, राधे राधे, जय हिंद, भारत माता की जय। चलो अब देखो दोस्तों, ये भी बहुत आसान है, आपको शायद ना पता हो, मैंने क्लासेस में भी ये सब पढ़ा दिया है। क्लासेस के अलावा जिन बच्चों ने यहाँ पे पढ़ना स्टार्ट किया तो उनको बता दूं बच्चों कि मान लो किसी भी सेंटेंस में डेविएट शब्द आ रहा है, D E V I A T E, deviate, इसके अलावा आ रहा है इंपोर्ट, इसके बाद आ रहा है हाइड, इसके बाद बच्चों आ रहा इंपोर्ट है ये बच्चों, डेविएट हुआ, इंपोर्ट हुआ, हाइड हुआ, प्रिवेंट हुआ, इसके बाद आ रहा है बच्चों आपका एब्सेंट, इसके बाद आ रहा है R E F R A I N, refrain. ठीक है, इनके साथ में आप लोग बिना सोचे समझे फ्रॉम लगा दिया करो। हालांकि शब्द बहुत ज़्यादा हैं बच्चों, जैसे शब्द आता है प्रोहिबिट, इसके साथ में भी फ्रॉम आता है, ठीक है, बोरो, इसके साथ में भी फ्रॉम आता है। तो बहुत सारे शब्द हैं बच्चों जिनके साथ में आप लोग फ्रॉम का प्रयोग करते हो। उसमें से एक शब्द और है हिंडर, ठीक है, फ्रॉम। तो इसके साथ में आपको यहाँ पे फ्रॉम का प्रयोग करना है, ये बहुत आसान होता है। तो आप लोग इनको लिख लेना, ये शब्द बहुत बार रिपीट हुए हैं, इनके साथ में बिना सोचे समझे आप लोगों को फ्रॉम का प्रयोग करना है। ठीक है मेरे प्यारे कमांडोज, ठीक है जी दोस्तों। चलो अगर आपको मेरी बात समझ आई तो इसको मैं हटा देता हूँ, इसका जो उत्तर रहेगा बच्चों वो रहेगा सेकंड। अगला मेरा क्वेश्चन ये रहा, ऑफ देम इज बैड। अब देखो दोस्तों, सेवरल का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, कई सारे। ऑल का मतलब होता है दो से ज़्यादा में से सभी, यानी इनके साथ में दोनों के साथ में बहुवचन आता है। इन तीनों के साथ में आपको लगाना है प्लूरल वर्ब। सीधी सी बात बताऊं, बचा हमारा नीदर, तो नीदर के साथ में आप लोग सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया करो। अब जैसे बच्चों यहाँ पे क्या क्या आ सकता है, मान लो कहीं पे ईच आए, एवरी आए, एवरी वन आए, ईदर आ जाए दोस्तों, नीदर आ जाए दोस्तों, एनी आ जाए, इनके साथ में आप लोग सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया करो। सिंगुलर वर्ब बहुत आसान होती है चीज़ें बच्चे, तो आप लोग यहाँ पर सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे तो इसका मतलब इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों ये वाला, ये इसका उत्तर है। बहुत ही आसान है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, आप आराम से निपटा सकते हैं, आप आराम से लगा सकते हैं। और वैसे भी जब तक अगर मैं जिंदा हूं बच्चों, ये मान के चलो कि आप एयरफोर्स में कभी भी इंग्लिश में फेल नहीं होगे। ठीक है, ये रहा the first world war in 1914।
है 1914। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, अब एक बात आपको शायद ना पता हो, पता हो तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं पता है तो बच्चों इस बात को मैं यहाँ समझा देता हूँ। देखो दोस्तों, एक टॉपिक होता है आपका time and tense, time and tense. Time and tense जब आप टॉपिक पढ़ोगे तो उसमें सबसे मूलभूत चीज ये है कि time decides the tense, time decides the tense, time decides the tense. ये बात आपको याद रखना है। टाइम डिसाइड्स द टेंस, जैसा टाइम होगा वैसा टेंस होगा, जैसा टाइम होगा वैसा टेंस होगा, ठीक है। अब इसमें टाइम हमारा ये रहा, ये हमारा बच्चों प्रेजेंट या पास्ट। तो बहुत सारी माता बहनें बोल रही हैं कि ये जो टाइम होगा वो पास्ट होगा। क्यों मेरे प्यारे बच्चों, मैं सही बोल रहा हूँ या नहीं? आप लोग कमेंट करके बताओ। देखो ससुर लाइक भी तो नहीं करते सेशन को, तुम लोग पापी आदमी हो, क्या बात है यार, कितनी बार समझाना पड़ेगा तुम लोगों को भाई मेरे। प्लीज भैया हाथ जोड़ के निवेदन है, सेशन को लाइक तो कर लो कम से कम यार, इतना भी यार कम से कम आ, क्या बोलूं मैं, तुम्हारे लिए शब्द नहीं है, ठीक है। इतना भी यार तुम लोग गलत मत बनो। पता नहीं यार तुम लोग सपोर्ट क्यों नहीं करना चाह रहे हो। सेशन को लाइक कर लो पहले, वरना पाप लगेगा, ठीक है। चलो सेशन को लाइक करो और भाई शेयर भी कर दिया करो, स्टेटस पे लगा लिया करो इन चीज़ों को। मेरे वीडियो को कट करके क्रॉप करके बेटा अपने उस पर डाल दिया करो इंस्टा वगैरह पे। मैं कुछ नहीं कहूँगा, टेंशन मत लो, हमारी तुम्हारी भैया बंदी है। तो बच्चों ये हमारा पास्ट है। अब पास्ट है तो बेटा प्रेजेंट वाले हटा दो, ये हटा और ये हटा, और ससुरा ये भी तो प्रेजेंट है, ये भी हटा, विगिंस बचा हमारा विगिन। ये इसका उत्तर है। इतना आसान पेपर आता है यार, सोचो इतना आसान पेपर आता है। हलवा है हलवा, ही इज नो अदर। देखो दोस्तों आपके पेपर में कंजंक्शन के क्वेश्चन जब आते हैं ना तो बड़े सिंपल आते हैं। जैसे आपसे पूछेगा कि भैया ऑल दो के साथ में, तो ऑल दो के साथ में आप लोग यट का प्रयोग किया करो, यट या कॉमा, ये पेपर में आ जाता है। नो सूनर के साथ में, नो सूनर के साथ में आप लोग देन का प्रयोग किया करो, T H A N then का। हार्डली के साथ में ये एक शब्द आता है स्कार्सली, हार्डली और स्कार्सली के साथ में आप लोग या तो वेन का प्रयोग किया करो या बिफोर का। ये सब पेपर में आ जाते हैं बेटा, ठीक है। इसके अलावा हालांकि मैं करा भी चुका हूं, ईदर के साथ में बच्चों क्या आ जाएगा, और नीदर के साथ में नॉर। ऐसे ही मान लो कहीं पे अदर आ रहा है, मान लो नो अदर आ रहा है, नो अदर, तो नो अदर के साथ में आप लोग देन का प्रयोग किया करो बिना सोचे समझे, ठीक है, नो अदर देन। तो नो अदर इसमें ये रहा, अब किसकी आवश्यकता हो रही है देन की, तो इसका उत्तर हो जाएगा देन. तो राइटिंग मेरी कितनी अच्छी है ना, राइटिंग तो मेरी अच्छी है यार, खैर। हाँ, राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे राधे।
मेरा भोला है भंडारी, करे नंदी की सवारी, भोलेनाथ रे ओ शंभुनाथ रे, ओ भोलेनाथ रे ओ शंभुनाथ रे। चलो इसको देखो, ये पेपर में आ गया है, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। देख लो, पक्की बात है बेटा 2024 तक तुम्हारा ब्याह हो जाएगा अगर आपने ये लगा लिया तो, गारंटी की बात है। अगर ये नहीं लगा तो बेटा आपका ब्याह 2030 तक भी नहीं होना, आप लोग बावले हो जाओगे, आप मुझे गालियां दोगे, बोला गुरुजी आपने गलत तरीके से शाप दिया था। हाँ या ना बेटा, 30 तक भी नहीं होना अगर ये नहीं हुआ तो। मैं आपके आंसर्स को चेक कर रहा हूं, इसमें आपको बताना एडवर्ब कौन सा है। वो ससुरा बिसाइड को लेके पड़ा है, अबे गधे नालायक, बिसाइड आपका प्रेपोजिशन होता है, कितनी बार समझाऊं मैं बेटा, तू इस कैटेगरी में है, तेरा होना नहीं है 2030 तक भी, ठीक है। गाना गई हो, ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं, ठीक है। चल श्री कृष्ण ग-, हाँ ये बहुत बढ़िया, शाबाश, आपने सही पहचाना बेटा, मजा आ गया दोस्त। मैंने बोला सी वॉज शिफ्टिंग, वो शिफ्ट हो रहा है, क्लोज वेयर, कहां पर क्लोज। तो आपको शायद ना पता हो, अगर कोई चीज हाउ का उत्तर दे, हाउ का उत्तर दे, वेयर का उत्तर दे और व्हेन का उत्तर दे, ये सब का सब बेटा एडवर्ब होता है। तो मैंने बोला ही वॉज शिफ्टिंग वेयर, तो आपने बोला close, where close, where close, where close मतलब क्या, ये वेयर का उत्तर है, इसका मतलब ये रहा आपका एडवर्ब ऑफ प्लेस। ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, तो इसमें जो एडवर्ब है बच्चों प्लेस है। ये आपका बेटा प्रोनाउन है, ये आपका बी फॉर्म है और ये helping verb, be form helping verb है, ये मेन वर्ब है, ये आपका प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद में क्या आता है बच्चों, ऑब्जेक्ट आता है। अब बच्चा हमारे पास में क्या क्लोज, आप ऐसे भी कर सकते हो और आप लोग बच्चों ऐसे भी कर सकते हो। मैंने आपको सब चीजें पढ़ा दी हैं, फिर भी आप लोग ना कर पाओ तो एक काम करना बच्चों, जहां कहीं भी नदी नाला बम्बा पोखरिया या चुल्लू भर पानी हो उसमें डूब मरना, वो ज्यादा बढ़िया रहेगा तुम्हारे लिए, नाले कहीं के। सातवां है what is the correct transformation of the sentence. Remove to अब आना बंद हो गए, रिमूव टू अब आना बंद हो गए, लास्ट बार अग्निवीर में नहीं आया, लेकिन उससे पहले बेटा कई बार कई शिफ्ट्स में मैंने इसको देखा हुआ था। तो एक रिमूव टू का भी मैं लेके आया, मैंने बोला चलो बच्चे अपने यार एक आध तो हो ही जाए, वाई दबे इस बार गलती से रिमूव टू रख दिया तो बच्चा फिर गाली देगा, तो इसी वजह से बच्चों मैं रिमूव टू लेके आया हूं। देखो दोस्तों, जब भी कभी टू और टू को हटाओ तो आप लोग इसमें so dash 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 that का यूज किया करो, और दैट के बाद में यहां पे आएगा बेटा कैन या कुड के साथ में नॉट, इतना याद रखो। अब बच्चों सेंटेंस हमारा प्रेजेंट में है तो कैन आएगा, ये तो हो ही नहीं सकता, तो उसमें दैट नहीं एज आ रहा है। The news is so good that it is true, अब बकवास है बेटा, कांट या कुडंट आएगा, हाँ या ना, तो इसका मतलब ये हो नहीं सकता, हो नहीं सकता। चलो ये गलत है। अगला है देखो बेटा इसको, the news is good enough. अबे बकवास है यार, ये तो और ज्यादा बकवास निकला कि तेरे इश्क में खुद को भुला लूं, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, ये हो सकता है, यही होगा बेटा। चलो आगे देखो दोस्तों, Delhi is cooler than Patna, बहुत बढ़िया है, ट्रांसफॉर्मेशन है बच्चों। ये बेटा नेवी में आते थे पहले, एयरफोर्स में भी आते थे, लास्ट टाइम अग्निवीर में नहीं आए, कोरोना के बाद से जो एग्जाम हुए हैं उसमें कतई नहीं आए। तो एक दो क्वेश्चन मैं ले आया हूँ, पहली बार लाया हूँ। अब एक मच्छर आदमी को बना देता है, डैश डैश डैश। राधे कृष्ण राधे। सभी बच्चे राधे राधे बोलेंगे मेरी तरफ से, सभी को राधे राधे, राम राम, भारत माता की जय, हर हर महादेव। महाकाल का भक्त हूँ बच्चों मैं, ठीक है। चलो पूजा पाठ करते हो आप लोग? पूजा पाठ किया करो, बढ़िया। लोग बोलते हैं कि मंदिर बनाने से कुछ नहीं बनता, हॉस्पिटल बनाने से, स्कूल बनाने से लोग पढ़ लिख जाते हैं। तो शायद आपके इन गधों को ये नहीं पता कि जब मंदिर नहीं थे ना, सॉरी, जब आपके स्कूल कॉलेज नहीं थे, उससे पहले बच्चों आपके यहाँ पे मंदिर और गुरुकुल थे, उसमें ही शून्य का आविष्कार हुआ, वेदों को लिखा गया, संस्कृत भाषा की उत-, उत-, उत्पत्ति उसी में हुई है। तो मंदिर ना होते तो भाषा की उत्पत्ति ना होती, भा-, किसी को जीरो नहीं मिलता, और जीरो नहीं मिलता तो बच्चों आज ये जो लोग चंद्रमा पर जा रहे हैं ना, तो जा नहीं पाते। तो मंदिर का बहुत बड़ा योगदान है आपकी इकोनॉमी, इकोनॉमी में भी और वैसे भी। मंदिरों की वजह से गुरुकुल चले, गुरुकुल की वजह से संस्कृत भाषा का आविष्कार हुआ, संस्कृत भाषा में ही वेदास, उपनिषद, गीता वगैरह सब लिखे। सोचो, तब तो कोई यूनिवर्सिटी थी नहीं। हाँ या ना? एक बार सुबह सुबह बंदा बोल रहा था ये कि मंदिर बनाने से क्या होगा, स्कूल कॉलेज बनाओ। अबे उल्लू के पट्टे नालायक गधे, मंदिर की वजह से आजकल पूरी, पूरे के पूरे वर्ल्ड में भाषा बोली जा रही है, वरना ध्वनियों में बात कर रहे होते आजकल आप लोग। मंदिरों की वजह से, ऋषियों की वजह से संस्कृत भाषा की उत्पत्ति हुई है, ठीक है। वेदों का, उपनिषद का आविष्कार अब जो लिखा गया है ना बच्चों, वो उसी भाषा से लिखा गया है। तो पूजा पाठ किया करो, मैं भी करता हूँ, आप, आप लोग भी किया करो। चलो खैर, Delhi is a cooler, Delhi is cooler than Patna, बहुत बढ़िया। तो आप इसको जब चेंज करोगे तो आप इसको ऐसे लिखोगे, Patna is so cool as Delhi, as cool as आएगा क्या? पटना इज, नॉट आना चाहिए इसमें। दिल्ली इज ना ना ये गलत है क्या यार? सेंटेंस हमारा गलत है क्या यार ये? पटना इज, ये क्वेश्चन ससुरा गलत लग रहा है मुझे। Patna is so cool as Delhi, Delhi is as cool as Patna, ठीक है, Delhi is cooler than Patna, ये तो होगा नहीं, ये होगा बेटा, ये होगा, ये गलत है। Delhi is not so cool, नहीं, ये भी गलत है, ये भी गलत है। ऑप्शन गलत है क्या यार ये? ये हो सकता है, ऑप्शन गलत है क्या मेरे पास तो यार? एक मिनट रुको, मैं इसको चेक कर लूँ पहले तो। कहाँ गई मेरी ओरिजिनल पीडीएफ? मैंने कहाँ पे क्वेश्चन भेजे थे बच्चे? एक मिनट रुको, मैं ओरिजिनल पीडीएफ से चेक करूँ, है ना बच्चे? ओरिजिनल पीडीएफ कहाँ गई मेरी? ये तो गलत ऑप्शन गलत सेट है क्या? हम्म, एक मिनट रुको बच्चों, मैं इस क्वेश्चन को चेक कर लूँ। हम्म, कहाँ गई यार मेरी पीडीएफ?
इसको तो ये लगा लो बच्चों, मेरे पास में इसका कोई भी, यार मैंने कहाँ भेजा था, इस मिल नहीं रही पीडीएफ, I am sorry यार, एक काम करो इसका ये लगा लो आप, ये वाला, ठीक है, ये वाला, Patna is not so cool as Delhi. इसका ऑप्शन मुझे लग रहा है चेंज था उसमें थोड़ा सा, अगर वो नहीं है तो फिर बेटा ये लगा लो, ठीक है। अगर इसकी डिग्री आपको बनानी है पॉजिटिव, क्या बोला, what is the correct transformation of the sentence, transformation है ये, तो अगर डिग्री चेंज करेंगे तो ये ज़्यादा बढ़िया है बच्चों, ठीक है। आप इसका उत्तर ये लगाना, ठीक है। डिग्री अगर हम इसकी पॉजिटिव डिग्री मान लो, इसने पॉजिटिव डिग्री मुझे समझ ही नहीं आ रहा ये गलत है क्या, क्योंकि इसमें पॉजिटिव डिग्री आना चाहिए था। अगर पॉजिटिव डिग्री है तो बेटा, बेटा फिर तो ये सही है। इस question actually I am sorry guys, ये मुझे मिला नहीं है तो मैं माफ़ी चाहूँगा इसके लिए। हालांकि अगर इसमें पॉजिटिव डिग्री पूछी गई है तो इसका उत्तर ये लगाना आप लोग, ठीक है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा भाई। चलो ये देखो, मैनी अ मैन, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, मुझे लग रहा है कई सारी मिस्टेक्स हैं पीडीएफ में, तो मैं माफ़ी चाहूँगा दोस्तों कहीं पर मिस्टेक हो तो, ठीक है। हालांकि मैं कोशिश करता हूँ मिस्टेक्स ना हो, फिर भी हो सकता है बेटा, क्योंकि देखो अभी मैं जल्दबाजी में पीडीएफ बनी है थोड़ी सी, तो हो सकता है दोस्तों, ठीक है। rkt career classes Agra, Agra. हाँ जी दोस्तों, fill in the blanks, many a man, many a man के साथ में आप लोग इसका प्रयोग किया करो सिंगुलर वर्ब का। अब बच्चों सिंगुलर वर्ब इसमें इज भी है और इसमें हैज भी है, तो बेटा आपको पता होगा डन, डन थर्ड फॉर्म है तो यहाँ पे हैज आ जाएगा। इज के साथ में थर्ड फॉर्म कब आएगा, जब पैसिव वॉइस हो, तो यहाँ पे बेटा इसका उत्तर होगा ये वाला, ये इसका उत्तर है। माफी चाहेंगे बच्चों कोई भी टाइपिंग मिस्टेक हो उसके लिए, ठीक है, हालांकि बहुत कम होंगी। इधर ही और आई, देखो दोस्तों ये मैं समझा देता हूं। अगर मान लो कहीं पे इधर आ रहा है और और आ रहा है, नीदर आ रहा है नॉर आ रहा है, नॉट ओनली आ रहा है बट ऑल्सो आ रहा है, बट ऑल्सो आ रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में बेटा आप लोग वर्ब लगाना सिंगुलर। अब क्या हो गया, पास वाले के अनुसार, जो यहाँ पे आएगा इसके अनुसार वर्ब लगाओ, बाद वाले के अनुसार। तो यहाँ पे बाद में बेटा आई, आई के हिसाब से क्या आएगा, एम आएगा, तो यहाँ पे एम लगा दो, यहाँ पे वास्तव में एम आएगा, ठीक है दोस्तों। उस क्वेश्चन के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, ये क्वेश्चन अभी भी मुझे देखना पड़ेगा। मेरे पास एक्चुअल में जो, अ, ओरिजिनल पीडीएफ है जहाँ से मैंने ये क्वेश्चन लिखे हैं वो मेरे पास में है नहीं अभी, मैंने अभी देखा भी था। अगर इसमें पॉजिटिव डिग्री है तो, तो ये लगाओ, अगर इसमें कुछ और पूछा है तो, तो बेटा फिर बी भी इसका उत्तर हो सकता है। तो मैं थोड़ा सा इसको लेकर कंफ्यूजन में हूँ, इसमें पूछा क्या गया है। पॉजिटिव डिग्री तो इसका ये सही है।
आगे देखो, नौवा, दसवां हो गया, ग्यारहवा। The word similar in meaning to unoccupied. देखो अनऑक्यूपाइड का आपको सिमिलर देखना है, अनऑक्यूपाइड का आपको सिमिलर देखना है, सिमिलर का मतलब सिनोनिम देखना है। अनऑक्यूपाइड, तो आप लोग बताओ दीप्ति बेटा इसका उत्तर क्या होगा? राधे कृष्ण राधे। हाँ जी दीप्ति, शालू, आपके उत्तर क्यों लेट आ रहे हैं बेटा? फटाफट उत्तर दो, फट बेटा उत्तर दो प्लीज। अच्छा बी बता, बी तो बेटा इसका है, बी दसवें का है, आपको ग्यारहवें का उत्तर देना है, ग्यारहवें का उत्तर फटाफट दो। हाँ जी, तो अनऑक्यूपाइड का मतलब होता है जिस पर आपका कब्जा ना हो, यानी खाली हो, तो इसका सिनोनिम होता है बच्चों खाली। लेस का मतलब कम, लेस का मतलब कम होगा दोस्तों, चीप का मतलब होता है सस्ता या घटिया, और अगला बच्चों मिनिमम का मतलब होता है कम से कम, ठीक है। तो आप इसका उत्तर लगाइएगा बच्चों डी, डी इसका उत्तर है अनऑक्यूपाइड का। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बच्चों द एंटोनिम ऑफ अग्री। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों ये, the antonym of agree, the antonym of agree, इसका एंटोनिम क्या होगा? मैं आपके सब्सक्राइब चेक कर लूं, आप तब तक इसका उत्तर बता दो। द एंटोनिम ऑफ अग्री, आज कितने बड़े कितने बड़े, मैं नालायक को भी एक सब्सक्राइबर बढ़ाए यार, ये तो शर्म वाली बात है भाई, इतनी मेहनत करने के बाद एक सब्सक्राइबर बढ़ाए, तुम लोग यार बेकार आदमी हो भाई, हैं हम नहीं यार, ये तो गलत बात है भाई, सच में गलत बात है ये तो यार दोस्तों, प्लीज़ कम से कम इतना तो कर दो यार कि दस बीस सब्सक्राइबर रोजाना बढ़े, पाँच हज़ार करने मुझे पहले, मेरे बस मात्र एक सौ बीस कम है, प्लीज़ यार थोड़ा सा आप हेल्प करो। एंटोनिम ऑफ अग्री, अग्री का मतलब सहमत होना, एंगर मतलब होता है नाराज, डिफर का मतलब होता है अंतर होना, हेट्रेड का मतलब होता है घिनौना, और अगला रहेगा बच्चों क्वारल, क्वारल का मतलब होता है झगड़ा करना, झगड़ा करना। अब आई समस्या, इसका उत्तर क्या लगाओगे? तो भैया इसका उत्तर क्या लगाओगे आप लोग? देखो अग्री होता है जहां पे विचारों में सिमिलरिटी हो, समानता हो, और डिफर होता है जहां पे विचारों में अंतर हो, तो इसका उत्तर लगाइएगा बच्चों डी, डी इसका उत्तर है। अगला देखो बच्चों, pick out of the suitable, ये क्या कह रहा है, pick out of the suitable prefix. हाँ Pick out of the suitable prefix. Order में आपको प्रीफिक्स लगाना है, बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। अगर आप लोग ये भी नहीं कर पाए तो मेरा मानना ये कि फिर आप लोग बेकार आदमी हो। आपने हजार बार सुना होगा डिसऑर्डर, सुना है कि नहीं सुना? अगर आपने डिसऑर्डर सुन रखा है बेटा दीप्ति, तो आप लोग क्या करोगे, ये जो आई एस क्या है नाम है, I F, I F lover भैया जी, इसका उत्तर लगाना क्या, डी, डी इसका उत्तर लगाना है, ठीक है। तो आई एफ लवर समझ ले बेटा। चलो अगला, हरिकेश भैया थोड़ा चीज़ों को ढंग से देखो। अब इसमें आपको देखना स्पेलिंग मिस्टेक, ये रहा आपका स्पेलिंग मिस्टेक, इसको कौन करेगा दोस्त, स्पेलिंग मिस्टेक कौन करेगा, प्लीज आप जल्दी करो प्लीज। स्पेलिंग मिस्टेक कौन करेगा बेटा, प्लीज स्पेलिंग मिस्टेक करो, बहुत आसान है ये। हाँ जी दोस्तों, आप इसका उत्तर क्या लगाओगे? बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों का बी आ रहा है, कमेंट बहुत फास्ट जा रहे हैं आजकल, बहुत अच्छा लग रहा है बच्चों, प्लीज ऐसे ही सपोर्ट करो। आनंद भैया बिल्कुल, विकास, आइस लवर, दीप्ति, सब लोग ऐसे ही आप लोग सपोर्ट करते रहो। क्या हो गया यार इसको, ये नो सिग्नल भाई, चलो ठीक है। तो इसका उत्तर लगाइएगा बच्चों आप लोग क्या, omission, O M I double S I U N, omission, ये वाला, ये इसका उत्तर है। बहुत बढ़िया, ये पेपर में आ गया बच्चों। अगला रहेगा choose the word opposite in meaning to the given word. देखो दोस्तों, मुंडेन का मतलब क्या होता है, मुंडेन ये आपको बताना है। मुंडेन का मतलब होता है साधारण या मामूली, साधारण या मामूली, या आप इसको बोल सकते हो बच्चों क्या, आ, मुंडेन को ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी ये होता है बच्चों। अब ऑर्डिनरी होता है बच्चों ये, ठीक है। सुपर का, सुपर मतलब होता है सबसे बढ़िया, उत्तम। एक्सीलेंट का मतलब अति उत्तम, ये तो आप लोग समझते होंगे। खैर, हेवनली होता है स्वर्गीय, स्वर्गीय। और अगला रहेगा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसका उत्तर होगा, क्योंकि इसका सिनोनिम होता है ऑर्डिनरी, तो इसका एंटोनिम हो जाएगा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, क्योंकि हमें पूछा गया है क्या, ऑपोजिट वर्ड, तो इसका उत्तर होगा बच्चों एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। हाँ जी दोस्तों, क्या आपको मेरी बात पल्ले पड़ी? अगर मेरी बात पल्ले पड़ी तो फिर अगला वाला देख लो, एकॉम्प्लाइस। एकॉम्प्लाइस आपको देखना पड़ेगा। होम राधे राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे राधे। हम्म, देखो टाइपिस्ट भैया ऐसे कमेंट भी नहीं कर रहे हमारी जो ऑडियंस है बेकार है। डिफेंस वाले बच्चे जो होते हैं ना भाई साहब, विश्वास मानना भाई यार राहुल, डिफेंस वाले बच्चे होते हैं वो अपने टीचर के लिए मरे जाते हैं, लेकिन हमारे जो कमांडो, आप देख ही रहे कमेंट क्या बेकार आदमी लोग। हम्म? मार लग रहा हूँ मैं पक्का। चलो अब देखो दोस्तों, राहुल भैया भी ये कह रहे हैं कि गुरुजी कैसे बच्चे तुम्हारे, सपोर्ट ही नहीं करते यार, क्या करूँ मैं। ये तीन शब्द आपको याद रखने, एकॉम्प्लाइज, एक शब्द आता है अकॉम्प्लिश्ड और एक शब्द आता है अकॉम्प्लिस। देखो अकॉम्प्लिस का मतलब होता है टू अचीव वंस टारगेट, इसको मैं लिख देता हूं यहां पर टू अचीव वंस गोल, अपने लक्ष्य की प्राप्ति करना। ये होता है स्किल्ड, टैलेंटेड, कुशल। और ये होता है पार्टनर इन क्राइम, ये वन वर्ड में आ गया पार्टनर इन क्राइम, हाँ या ना, पार्टनर इन क्राइम। अब जैसे बच्चों मान लो दो बच्चे हैं, दो लोग हैं, एक तो ये हो गया, अरे यार यादव ये तो तेरी जैसी शक्ल है यार भाई, क्यों यादव ये तेरी जैसी शक्ल है शायद, तो इसके बाल वाल कर दूं मैं, है ना, अरे तो लड़की हो गया यार, तो ये लड़की हो गई, ये लड़का है अपना कोई जिसके हल्के हल्के बाल है। अब इस लड़-, इससे लड़की का इस लड़के से ब्रेकअप हो गया, ठीक है, ये बहुत टेंशन में आ गया लड़का। अब लड़के ने क्या किया कि लड़के ने सोचा कि मुझे इस लड़की से बदला लेना है। इसने अपने दोस्त को बोला कि यार मुझे उस लड़की से बदला लेना है। तो दोस्त ने बोला कि क्या करूं मैं, बोले मुझे इसको थप्पड़ मारना है, अब तुझे एक काम करना है, जैसे मैं थप्पड़ मारूं उसके तुरंत बाद बेटा जैसे मैं भगूं तो मेरे लिए बाइक ले आना, इसमें बाइक पे बैठ के भाग जाऊंगा, वरना पब्लिक ने अगर मुझे पकड़ लिया तो बहुत पीटेगी। तो इसने क्या किया कि इस लड़की को जैसे थप्पड़ मारा, थप्पड़ मार के ये भगा, ठीक है, पीछे इसके लोग भग रहे थे। तब तक क्या हुआ बच्चों के इसका दोस्त आ गया, दोस्त ने बाइक पे बिठाया और इसको ले गया। अब बेटा इस लड़की को थप्पड़ किसने मारा, इसने, तो आप इसको बोलोगे क्रिमिनल, ये हो गया आपका क्रिमिनल। और इसको बाइक पे बिठा के कौन ले गया, ये वाला बंदा।
आप इसको बोलोगे अकॉम्प्लाइस, ये होगा आपका अकॉम्प्लाइस, यानी जिसने मेन काम किया, जिसने वास्तव में गलत काम किया, जिसने कोई क्राइम किया, लड़की को थप्पड़ मारना क्राइम है तो इसने थप्पड़ मार के भागा तो, तो इस, ये होगा क्रिमिनल। अब ये इस क्रिमिनल को लेके भागा तो आप इसको बोलोगे अकॉम्प्लाइस। अकॉम्प्लाइस का मतलब होता है सह अपराधी या अपराधी का दोस्त, सह अपराधी या अपराधी का दोस्त, पार्टनर इन क्राइम। हाँ यार दोस्तों, ये शायद आपको समझ आ गया होगा। एक्सेसरी का मतलब होता है सहायक, ये इसका सिनोनिम हो जाएगा सहायक, ये इसका सिनोनिम हो जाएगा। अब बच्चों ओपोनेंट होता है इसका उत्तर एंटोनिम, एस्कॉर्ट होता है बच्चों अंगरक्षक, अंगरक्षक। अगला रहेगा बच्चों फ्रेंड, फ्रेंड इसका उत्तर होगा बच्चों, सिनोनिम होगा। तो एक्सेसरी और फ्रेंड इसके सिनोनिम है, हमें तो एंटोनिम देखना है तो इसका एंटोनिम होगा बच्चों क्या, एस्कॉर्ट। क्या समझे मेरे प्यारे दोस्तों, हंस मत बेटा, पढ़ ले, समझा, वरना अभी तू हंस रहा है दुनिया तेरे पास आएगी। ये क्या यार इतना बड़ा सा क्या कर रही है। Given below are two sentences with certain portions. अच्छा ओहो ओके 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 ओके, ठीक है ठीक है ठीक है। ये इसने ईडियम दिया है, मैं तो इसका थोड़ा सा इसको ऊपर कर दूं। ये आपका ईडियम है बच्चों, घबराने की आवश्यकता नहीं है, सब बढ़िया होगा, बहुत बढ़िया होगा, एक दिन सब बढ़िया हो जाएगा, कोई बात नहीं, एक दिन सब बढ़िया होगा, ठीक है, कुछ गलत मत समझना, बहुत बढ़िया होगा, टेंशन मत लो, भाई तुम्हारे साथ में है। तुम लोग सपोर्ट करो मत करो, ये भाई जो है ना ये सपोर्ट करेगा, समझ लो इस बात को। मैं तुम्हारे साथ हर तरीके से हर समय हूँ। इतनी देखो मेहनत करके ये सब टाइप करके लाता हूँ, टाइप करवाता हूँ, पीडीएफ बनवाता हूँ, बनाता हूँ, सोचो रात रात भर जगता हूँ तुम्हारे लिए, उसके बाद तुम लोग सपोर्ट नहीं करते, मत करो। लेकिन एक बात याद रखना बच्चों, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद आपको मेरी बहुत याद आएगी, हाँ या ना। चलो, being a introvert he will only eat his heart out. यहां पे अंडरलाइन थी बच्चों ऐसे, इस ईडियम का आपको मीनिंग बताना है, ये आपका एक ईडियम है बच्चे। तो इसका मतलब होता है सफर साइलेंटली, ये होता है कि चुपचाप कष्ट को झेलते रहना, क्योंकि वो इंट्रोवर्ट है, इंट्रोवर्ट का मतलब होता है जो मतलब अपने अपने में रहे। He will only eat his heart out, वो अपने आप खुद तकलीफ झेलता रहता है साइलेंटली, चुपचाप। तो इसका उत्तर होगा बच्चों टू सफर साइलेंटली, इसका उत्तर लगाइएगा बच्चों B. Eat his heart out का मतलब होता है सफर साइलेंटली, ठीक है दोस्तों, तो आप इसका उत्तर लगाइएगा बी बॉम्बे। अगला रहेगा ही बिड्स फेयर, यहां पे अंडरलाइन ये थी बच्चों, to be an excellent cricketer, he bids fair to be an excellent cricketer, इसका मतलब होता है सीम्स लाइकली, ही को ऐसा प्रतीत होता है कि वो एक अच्छा क्रिकेटर है, ये इसका उत्तर होगा बच्चों। इज अनलाइकली होगा नहीं, इज कॉन्फिडेंट होगा नहीं, इसका उत्तर होगा बच्चों बॉम्बे बी, कैलकाटा सी।
अगला रहेगा in the following questions there are four choices, find out the suitable meaning to the given word. इसमें बच्चों आपको करना क्या है, इसमें आपको सिनोनिम देखना है। सूटेबल वर्ड का मतलब होगा, सूटेबल मीनिंग का मतलब होगा सेम, सेम मीनिंग वाले, यानी सिनोनिम। रेस्ट का सिनोनिम आपको देखना है। प्लीज बच्चों रेस्ट का सिनोनिम देखो और बताओ प्लीज। पतली कमर मोरी हाय हाय हाय, तिरछी नजर मेरी हाय हाय हाय। अबे कमेंट तो कर दो यार, कुछ बताओ इसका उत्तर क्या होगा। उसे सुना बी पे लगा पड़ा है, थट डाले कहीं का। और देखो इसका, इसका मतलब आसानी होता है, समझा? ईज। रिपोज, रिपोज का मतलब समझते हो, विश्राम, नींद, नींद लेना है, विश्राम करना, नींद या विश्राम, ठीक है, ये इसका उत्तर होगा रेस्ट का। लीजर का मतलब होता है बेटा जहां पर आप कार, आम, काम वाम को अपने साइड में रख दो, लीजर, ठीक है। रेस्ट का ये होगा। रिमेनिंग का मतलब होता है शेष, बचा हुआ। रिमेनिंग का मतलब शेष या बचा हुआ होता है, शेष या बचा हुआ, शेष या बचा हुआ, ठीक है, शेष या बचा हुआ, रिमेनिंग। क्या समझे आप लोग? अब आगे देखो दोस्तों, मीन्स का मतलब साधन होता है, मीन्स होता है साधन। पतली कमर मोरी हाय हाय हाय। चलो दोस्तों, मीन्स का मतलब साधन होता है। मैं तुम्हारी भाभी से बोला था यार कि तू कम से कम एक दोनों हम दोनों डांस करें ना एक वीडियो में, तो एक बार में फेमस हो जाएंगे, है ना। नेहा भाभी और मैं डांस करें भाई, मजा आ जाएगा दोस्त। वो गाना गाए पतली कमर में बोलूँ हाय हाय हाय, एक ही वीडियो में काम है, वायरल हो जाएगा सही। तो धाकने मास्टर देखो मजे लेते हुए विद भाभी, है ना। श्री कृष्ण शिव शिव शिव, कैसी बात कर रहा हूं मैं, शिव शिव शिव, माफ करना। जय श्री राम, जय जय श्री राम। देखो दोस्तों, मीन्स का मतलब साधन होता है, रिसोर्सेस, यानी ये तो गलत हो जाएगा, रिसोर्सेस। वेज का मतलब तो आप लोग समझ सको रास्ते। सपोर्ट मतलब सहारा। सिग्निफाई का मतलब होता है सूचित करना, सूचित करना, इशारा करना, सिग्निफाई, दर्शाना, इस तरीके से इसका मतलब होता है। ठीक है दोस्तों, चलो अगला रहेगा बच्चों फेमस। अब ये भी नहीं होता, ये भी नहीं आएगा। फेमस का मतलब होता है वेल नॉन, फेमस होता है वेल नॉन, कई बार पेपर में आ गया है। ये एमिनेंट, एमिनेंट, या इसका एक और होता है इलस्ट्रियस, इलस्ट्रियस, सभी को लिख लो। फेमस के ये सिनोनिम होते हैं। अब इसमें से जो भी आपको दिखे उसको लगा लो बच्चों। नेग्लिजिबल का मतलब होता है कम, नॉन तो समझते हो कि लीडिंग समझते हो कि कॉस्टली मीन्स होता है महँगा, तो आप इसका उत्तर क्या लगाइएगा बच्चों, नॉन। ठीक है जी, आप इसको आराम से एक बार कॉपी कर लो, ठीक है, क्योंकि आपका कुछ भी छूटने ना पाए। हालाँकि लिखो मत लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगा, टेंशन मत लो आप लोग। और बताओ, जब तक मैं तेरे साथ हूँ तुम्हें मारने वाला पैदा नहीं हुआ मामा। क्यों? जब तक धाकड़े सर तुम्हारे साथ में है तब, तब तक तुम्हें हराने वाला पैदा नहीं हुआ कोई। टेंशन मत लो, इंग्लिश में बीस में से बीस लपेट के आओगे आप लोग। अगला रहेगा when, sorry, fill in the blanks with correct word. इसमें क्या करना है, करेक्ट वर्ड को आपको इसमें फिल करना है। तो आप इसको, इस सेंटेंस को एक बार गंदी निगाहों से देखो मेरे प्यारे भैया बंधुओं, इस सेंटेंस को गंदी निगाहों से देखो। ओम राधे राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे। इस सेंटेंस को गंदी निगाहों से देखो दोस्तों। हाँ जी दोस्त, इस सेंटेंस को गंदी निगाहों से देखोगे तो आपको फील होगा इसका उत्तर क्या होगा। व्हेन शी वाज कॉट, जब सी को पकड़ा गया, रेड हैंडेड का मतलब होता है रंगे हाथ। सी न्यू, सी जानती थी, तो सेंटेंस हमारा पास्ट में है, तो बेटा ये और ये तो हटा दो, या तो वर आएगा या हेड आएगा, हाँ या ना। अब बच्चों सी न्यू, सी जानती थी दैट के हर प्लान्ड, हर प्लेन्स, प्लेन्स का मतलब होता है जो उसके प्लानिंग थी, फेल्ड। अब बच्चों फेल्ड इसमें आ रहा है, आप इसका उत्तर क्या लगा सकते हो मेरे प्यारे बच्चों बताओ। तो अब यहाँ पर बच्चों अगर आप लोग वर का इस्तेमाल करोगे तो वर का मतलब ये कि ये पैसिव वॉइस में हो जाएगा कि उसका प्लान फेल कर दिया गया किसी के द्वारा। अब किसके द्वारा कर दिया गया वो इसमें है नहीं, इसका मतलब ये पैसिव वॉइस में बनेगा नहीं। तो बच्चा हमारे पास में हेड, इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों हेड। एक बार फिर समझ लो, जब सी को पकड़ा गया, रेड हैंडेड का मतलब होता है रंगे हाथों, सी न्यू, सी जानती थी दैट के हर प्लान फेल्ड, उसका प्लान फेल हो चुका है, हो चुका था, पास्ट में है, तो वर का प्रयोग ना करें। अगला रहेगा I shall not be late, मैं लेट नहीं होऊँगा फॉर डिनर, डिनर के लिए, अनलेस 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 इफ, यदि ट्रेन लेट हो जाएगी तो। अबे ट्रेन लेट होगी तो ये क्या, तो सेंस ही नहीं बनेगा।
अनलेस आएगा, अनलेस के साथ में बेटा नॉट नहीं आता, ये हो नहीं सकता, या तो ए होगा। अच्छा, अनलेस वाले क्लॉज में कभी विल शैल का प्रयोग भी नहीं होता, ये भी नहीं होगा। बचा हमारे पास में ये अनलेस और अनटिल के साथ में कभी भी विल शैल का प्रयोग ना किया करो, और इसके साथ में कभी नॉट नहीं आता, ठीक है। तो बेटा बहुत आसान था ये, ये तो आप आराम से कर लोगे। अगला देखो, अगला है one who works for the welfare of human beings. बहुत बढ़िया दोस्तों, मजा आ गया बच्चों। ट्रेटर का मतलब होता है गद्दार, गद्दार, देशद्रोही। जैसे हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जब जब पाकिस्तान जीतेगा तब तक, तब तक हमारे देश में पटाखे फोड़ेंगे। आप इनको क्या मानोगे, देशभक्त या गद्दार? According to me they all are गद्दार, दे ऑल आर ट्रेटर, ठीक है। ऐसे लोगों को तो देश से भगा देना चाहिए, जो अपनी धरती माँ के नहीं है वो किसी के नहीं हो, हो सकते, ठीक है। तो ऐसे लोग ट्रेटर होते हैं। पब्लिक होता है भीड़ भाड़। अकाउंटेंट आप लोग समझते होंगे, तो एक ऐसा बंदा जो ह्यूमन बींग्स के वेलफेयर यानी देखभाल, वेलफेयर का मतलब होता है उसकी भलाई के लिए काम करेगा, भलाई के लिए काम करेगा उसे आप लोग ह्यूमनिस्ट बोलोगे, ये ह्यूमनिस्ट होता है दोस्तों। अगला देखो, अगला है a person with amazing abilities, एक ऐसा बंदा जिसके अंदर बहुत बढ़िया बढ़िया एबिलिटी हो, हाँ या ना। चलो अब देखो दोस्तों, विजर्ड, थीफ, एक्सपोर्टर और कोच, ये चार हैं बच्चे। विजर्ड का मतलब होता है बच्चों विचित्र इंसान, जादूगर टाइप का, जादूगर टाइप का, इसके अंदर अमेजिंग एबिलिटीज होंगी, ये इसका उत्तर है। थीफ का मतलब होता है चोट्टा, चोट्टा। एक्सपोर्टर होता है बच्चों निर्यातक। कोच तो आप लोग समझते होंगे, कोच, हाँ या ना। तो चोट्टा इसका हो नहीं सकता, एक्सपोर्टर हो नहीं सकता, कोच हो नहीं सकता, तो विजर्ड इसका उत्तर है प्रभु को। चलो दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों बहनों मित्रों, इसको देखो, डीप एंड थ्रो, बहुत सिंपल है। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों मित्रों, जल्दी बताओ। डीप एंड थ्रो का मतलब होता है गहन, गहरा, इंटेंसिव इसका उत्तर होगा। ये ससुरा पेपर में आ गया, बताओ। ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पेपर में आते हैं जिनकी कि आप उम्मीद भी नहीं करोगे, और ऐसे ऐसे क्वेश्चंस को ढूंढ के लाते हैं आपके माननीय vijay dhakrey sir.
तो वो बिल्कुल नहीं चाहते कुछ भी बेटा पेपर में आपके लिए अननोन हो। मैं चाहता हूं कि सब चीज़ आपके लिए नोन हो, आपका भी भला हो और मुझे सेटिस्फैक्शन मिलेगा कि हाँ मैंने जो बच्चों को पढ़ाया वो पूरा का पूरा एग्जामिनेशन में आया हुआ है। बस ये है, बाकी हमारा और आपका प्यार बना रहे इसी तरीके से, यही मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों से। तो ये बेटा इसका उत्तर है। मैनिफेस्टो होता है घोषणा पत्र, ये आप लोग समझते होंगे घोषणा पत्र, बहुत आसान है बच्चे ये। अगला रहेगा दोस्तों क्लेम। क्लेम का मतलब होता है दावा करना, और अफर्म का मतलब आप लोग समझते होंगे यार, अफर्मेटिव, अफर्मेशन, अफर्म, तीन शब्द होते हैं बच्चों ये, ठीक है। चलो तो आप इसका उत्तर लगाइएगा बच्चों इंटेंसिव। आगे not allowing, allowing light to pass through. Pass through का मतलब होता है गुजरना, यानी एक ऐसी कोई चीज जहां से आपका जो लाइट है ना वो, एक मिनट रुको बच्चों, लगता है तुम्हारी भाभी नंबर सात का फोन आ गया है, एक मिनट रुको। हाँ जी मेरे प्यारे दोस्तों, आओ अपने मुद्दे पे। तो जहां से प्रकाश गुजर जाए तो उसे आप लोग गुजरे ना, मना किया उसने, तो ओपेक होता है। ओपेक होता है जहां पे बेटा कोई भी चीज आर पार ना दिखे, ठीक है। चलो अपारदर्शी होता है ये। स्टोन आप लोग समझते हो कि पत्थर, ये शब्द आपको समझ नहीं आएगा। ये होता है जैसे आप लोगों ने देखा होगा जब आप एयरपोर्ट पर जाते हो ना, तो एक मशीन होती है जिसमें सामान चेक होता है, तो पट्टी सी जो होती है जिसमें सामान अंदर जाता है, आप उसको बोलोगे ये, ठीक है। चलो इनकॉर्पोरियल का मतलब होता है जो दैहिक ना हो, जिसका अपना कोई आकार ना हो, निराकार। ये निराकार होता है दोस्तों, ठीक है। जैसे हम लोग बोलते हैं कि हम निराकार ब्रह्म के उपासक हैं, भगवान का कोई आकार नहीं होता, निराकार होता है, इनकॉर्पोरल। हाँ जी दोस्तों, चलो मेरे प्यारे मित्रों, इसको निपटाते हैं फिर हम लोग। One who engaged in extra marital affair, ओहो मजा आ गया दोस्तों। चलो जैसा कि आपको पता होगा बच्चों मेरे बारे में, ज़्यादा बोलूंगा नहीं, चलो छोड़ो। <laughs> ये क्या होता है बच्चों, फ्लर्ट। फ्लर्ट का मतलब होता है, हाँ जैसे अपना ये यादव है, इस हरामखोर की शादी होगी बच्चों, आलिया से। यादव खुश मत होइए बच्चों, एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं तुझे, है ना। इसकी शादी होगी आलिया से, हाँ या ना। अब शादी के छः महीने बाद, अब समझते हो ना क्या हुआ, इसका दिल आ गया जैकलीन पर। प्यार से नाम लेना बच्चों, उसको मैं बहुत लाइक करता हूँ, मेरे सपनों में आती है। अगर आपका अच्छा परफॉर्मेंस होगा तो आपके भी सपनों में आएगी, सपने में आएगी। परफॉर्मेंस गंदा है तो बेटा सपने में फिर मैं आऊँगा, देख लेना, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि सपने में ये आए तो अच्छा परफॉर्म करना। फिलहाल चलो हम लोग वा-, वापस आते हैं। यादव की शादी आलिया से हुई, हाँ या ना। अब छः महीने बाद जब इसका दिल भर गया इससे, फिर इसको याद आई जैकलीन की, अब इसके चक्कर में घूम रहा है, तो ये कैसा बंदा होगा, फ्लर्टी। इसी को आप लोग बोलोगे बच्चों क्या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, यानी शादी के बाद भी इससे इसका अफेयर है, तो इसी को आप लोग बोलोगे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। ये होता है बच्चों फ्लर्ट, और जो बंदा इस काम को करेगा उसको आप लोग बोलोगे फ्लर्टी। तो यादव अपना यहाँ पे फ्लर्टी हुआ, और ये जो इसने पूरा का पूरा काम किया है वो बेटा पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, फ्लर्ट होगा। विडोअर होता है बच्चों विधुर, हाँ या ना। एक बात बताऊं बच्चों तुम लोगों को, मैं बहुत बढ़िया बात बता रहा हूँ। तो सुनो, ये आपको पढ़ाते हैं क्या कि अरिस्टोटल को पढ़ो, इसको पढ़ो, किसी को मत पढ़ा करो। अगर वास्तव में आपको ज्ञान लेना है ना तो विदुर नीति पढ़ना। विदुर नीति भाई साहब क्या इनकी फिलॉसफी है। अगर ये भी ना पढ़ो तो फिर चाणक्य को पढ़ा करो, और इन सबका बाप है अपना कृष्णा, कृष्णा को पढ़ो, मजा आ जाएगा भाई साहब। हाँ या ना। ये तो विदुर खैर पर्सन है इनका, ये तो इनका नाम है। विदुर एक स्टेटस भी होता है अपना, जिस तरीके से मान लो कि कोई, कोई, आ, महिला है, उसका पति मर जाए, उसको विडो बोलते हैं। ये अपना एक सोशल स्टेटस, सोशल वो होता है, क्या बोले इसको मुझे नहीं पता। खैर विडोअर होता है कि एक ऐसा आदमी जिसकी औरत मर जाए, हाँ या ना, मतलब रड़वा हो जाए, रड़वा नहीं बोलेंगे सर, क्या बोलेंगे उसको, रड़वा बोलते हैं, हाँ वही होता है। चलो अगला, कॉन्स्पिरेटर का मतलब क्या होगा दोस्तों, ये होता है षड्यंत्रकारी, कॉन्स्पिरेटर, मामा शकुनी। आप शकुनी मामा को समझोगे, पढ़ोगे ना तो आपको यही पता, यही आपको एहसास होगा कि ये ससुरा कितना बदमाश आदमी था, हर चीज में कॉन्स्पिरेसी। अगला रहेगा इंटॉक्सिकेट। इंटॉक्सिकेंट का मतलब होता है जहरीला। कल क्लास में मैडम कार्ड चेक करने आई, एक बच्चा बोला गुरुजी मैडम वो जहरीली है, है ना, यही तो होता है दोस्तों इंटॉक्सिकेंट। ठीक है, ये फिलहाल अलग शब्द है, जहरीला वो अलग होता है, अट्रैक्टिव होता है वो, ये जहरीला है पॉइजन वगैरह। चलो खैर अगला देखेंगे, इसका उत्तर होगा ये वाला। अगला देखो बच्चों, find out the correct spelt word, correctly spelt, spelt word. ये ससुरा पेपर में आया बच्चों, पार्लियामेंट कई बार पेपर में आया है, जब मैंने एग्जामिनेशन दिया था उस टाइम भी आया हुआ था। तो इसमें जो करेक्ट है बच्चों वो ये है पार्लियामेंट्री। थोड़ा सा इसको मैं जल्दबाजी में करा रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी जाना है, थोड़ा सा मैं लेट हो रहा हूँ, क्वेश्चन ज़्यादा बचे हैं। तो इसका उत्तर होगा पार्लियामेंट्री, ये करेक्ट है, बाकी सभी गलत हैं ये वाले। ठीक है, अगला देखो, find out the correctly spelled word. अच्छा इसमें भी देखना है, तो इसका आप लोग बताओ इसका क्या हो सकता है, प्लीज बताओ। कोमेमोरेट का मतलब तो आपको पता होगा, यादगार बनाना किसी चीज को, इसका उत्तर बता दो। हाँ जी, सी ओ एम ओ नहीं होता, C O double M E होता है, ठीक है, ये इसका उत्तर होगा। अगला देखो, अगला है इसमें बच्चों, हाँ इसमें स्टेनोग्राफर, अकाउंटेंट्स, डिक्शनरी, डिक्शनरी की स्पेलिंग तो गलत ही है यार, खैर ये कहते इसका क्या होगा बच्चों? अरे यार प्रोविशनरी होता है, प्रोविशनरी होता है जो चीजों को सीखता है, ठीक है। हाँ आगे देखो दोस्तों, ये सब गलत है, देखो टाइम थोड़ा कम है तो अभी मैं देख लेना अपना सही स्पेलिंग बता देता हूं मैं, ये सब के सब पेपर में आए हुए हैं, प्रीवियस पेपर्स के बच्चों। अगला देखो, what is the, what is the indirect narration of the following sentence. अब आपको इसका नरेशन बनाना है, बहुत आसान है बच्चों ये। चलो अब देखो, आपको पता होगा सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव में है, तो उसमें बेटा क्या आएगा, टोल्ड तो आ नहीं सकता, ऑब्जेक्ट नहीं है, सैड ही आएगा, सैड चारों में है, ठीक है। अब बच्चों दैट आएगा, दैट चारों में है, बहुत बढ़िया। अच्छा अब ये जो आई है किसके अकॉर्डिंग आएगा, ही के अकॉर्डिंग, तो ही किस किस में है, इसमें ही है, इसमें ही, चारों में ही है। अच्छा सेंटेंस हमारा किस में है, पास्ट, अ, प्रेजेंट, अ, परफेक्ट में है, तो सेंटेंस बनेगा पास्ट परफेक्ट में। इसका मतलब बच्चों ये तो गलत है और ये भी गलत है, या तो ये होगा या ये होगा। अब दिस किस में चेंज होता है, दैट में, ये भी गलत, बच्चा हमारा ये, ये इसका उत्तर है। हाँ या ना, कैसा रहा, कर लोगे ना, बहुत ही आसान है बच्चे, ज्यादा टफ नहीं है। लास्ट क्वेश्चन बच्चों ये रहा, identify the part of speech of the underline word. एक और है क्या इसके बाद, और भी है, जितनी है शायद। ये देखो ये भी पेपर में आया हुआ है, इसमें पूछा गया है कि ये जो ओनली है ना, ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच होगा इसका, ओनली। अब देखो दोस्तों, आई हर्ड ऑफ दिस, मैंने सुना इसको, ओनली यस्टरडे, व्हेन, कब, केवल यस्टरडे को। अब यहां पर शायद आपको ना पता हो, यस्टरडे हमारा बच्चों क्या है, ये व्हेन का उत्तर है, ये एडवर्ब है। अगर ये एडवर्ब है ना बच्चे, देखो यस्टरडे आपका नाउन नहीं होगा। मैंने बोला आई हर्ड दिस, मैंने सुना, व्हेन, यस्टरडे, तो व्हेन का उत्तर जो होता है बच्चों एडवर्ब होता है। और मैं आपको बता चुका हूं कि व्हेन आए, वाई आए, वेयर आए या हाउ आए, ये सब एडवर्ब होते हैं। अच्छा एडवर्ब की विशेषता कौन बतला रहा है, ओनली। तो एडवर्ब की विशेषता हमेशा एडवर्ब बतलाएगा, तो ये वास्तव में आपका एडवर्ब होगा।
कैसा लगा मेरा मजाक? मजाक नहीं, ये वास्तविकता है बच्चों। दिमाग हिला देंगे क्वेश्चंस। मैंने क्या बोला, जो मैं पढ़ा रहा हूं ना, इसमें से सात से आठ नंबर तुम्हारे पक्के हैं, ये गांठ बांध लो, हाँ या ना। चलो अगला रहेगा, what is the passive voice of the following. She teachers us English. बहुत आसान है बच्चों, इसका पैसिव दो तरीके से बना सकते हो, मैं बता देता हूं। एक अस से बनाओ, अस का क्या होगा, we are taught English by by her. अब देखना बच्चों, क्या ऐसा कुछ है क्या, we are taught, we are taught English by her, ये हो सकता है, ये सही है। एक इसका उत्तर और हो जाएगा बच्चों, आप इंग्लिश से बना लो, English is taught to me. गुरुदेव गलती कर गए आप, थोड़ी सी गलती कर गए। English is taught to me by her. गुरुजी यार इंग्लिश बता दो रीजनिंग का यार, बच्चे पूछ रहे थे आज मुझे, अब कर लो यार, बच्चों से मैं बोल दूंगा, बच्चे तैयार बैठे गुरुदेव, ये बता रहा हूं मैं। कौन सा चैनल है आपका? गुरुजी का एक चैनल है समर्पण लाइव, बेटा वहां पे जाके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, गुरुजी रीजनिंग पढ़ाओ, धरना दे दो, तब मानेंगे। मेरी बात मान नहीं रहे यार, ठीक है। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, उसका नाम है समर्पण लाइव, देख लेना बच्चों, समर्पण लाइव, इंग्लिश में है वो समर्पण, ठीक है, समर्पण लाइव। उसमें जाके कमेंट में, कमेंट बॉक्स में जाके गुरुजी को बोलो, तभी सुनेंगे, ठीक है। गुरुजी रीजनिंग पढ़ा दो वरना हम भूख हड़ताल कर देंगे, तो ही पढ़ाएंगे, मान ही नहीं रहे यार, क्या करूं मैं, ठीक है बच्चों। तो देख लेना आप अपना। बाकी मैं आज इतना ही पढ़ाऊंगा, आज के लिए इतना बहुत है, हम लोग कल मिलेंगे। बाकी आपकी जो भी समस्याएं, जो भी आपकी क्वेरीज हैं, कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, इसका पीडीएफ मैं डलवा देता हूं बच्चों, कहाँ पे, आपके टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है बच्चों। आज के लिए इतना बहुत है, सभी को जय हिंद, राम राम, भारत माता की जय, वंदे मातरम।